हेलो हाई फ्रेंड्स आज अपन इस वीडियो में क्लास 10 का चाप्टर नंबर 11 ट्रिग्नोमेंट्री एक्साइज 11.1 का सेवेंट कोशिन सौल करेंगे फ्रेंड्स इसके अंदर आपन को टोटल 2 बिट से इसको अंदर खेंगे एक्साइज करेंगे फ्रस्क्याल कोशिन ग्या देखिया गिवन कोट टीटा इस इकल टो 7 अलाउएट दें एवालुएट 1 न्यूस इन दॉन सेई टेटा 1 प्लस कोस् टा इन तो 1 मैलस कोस्ट टीटा ओके इस फ्रेंड्स फर्स्ट अपन कोट टीटा का वैलू फर्स अपने ट्राइंगल ड्रो कर लेंगे त्व मैं इसको ए बी और ची से लोट कर raha हूं तो मैं अगर एंगल यह पे टीटा ले रहा हूं तो मिरों को आपोजिट क्या हो जाएंगा यह वाला हो जाएंगा और एडजेसंट यह वाला हो जाएंगा और यह हाइपोट साट हो जाता है कि आंगिल 90 डिक्र की canyonche में हाइप टेनिस साट है हमेशं है इसा हमेश शुर्छा अभी देखें क्या सोट्ट T इस व्ल्ट त सेवन वा यड़ कौड त क्या रिशिक्षल कर ठूट cot theta is equal to 1 by 10 theta so क्या मैं 7 by 8 को 1 by 10 theta means क्या मुझे tan के value calculate करना है तो क्या मैं 1 by cot theta लेलू तो cot के value क्या है friends इसर 7 by 8 है तो 1 by 7 by 8 बोले तो आपको क्या आ जाएंगा reciprocal होकर 8 by 7 है okay tan is equal to tan theta equal to 8 by 7 अभी tan theta equal to 8 by 7 मुझे tan का value क्या है friends first of all tan कैसा funded करते है अपन opposite by adjacent so opposite by अपनको tan का value क्या है 8 by 7 so opposite क्या होगा friends इदर opposite क्या होगा 8 और adjacent side क्या है 7 so क्या आपन इसके लिए hypotenuse value calculate कर सकते कर सकते ना friends किसकी मतद से Pythagoras theorem की मतद से so क्या हमा according to Pythagoras theorem according to Pythagoras theorem क्या कर सकते friends AC square equal to AB square plus BC square AC square equal to AB square plus BC square so AC square ही तो calculate करना है friends अपनको इदर तो AB square कितना दिया 7 दिया that is adjacent side okay और BC square कितना है opposite that is 8 square so 7 square बोलतो 49 हो जाएंगा और आपको 8 square बोलतो 64 हो जाएंगा यह क्या है AC square है तो 49 plus 16 64 आपको क्या हो जाएंगा 113 so मुझे AC calculate करना है तो under root 13 so AC का value क्या आगया under root 113 so क्या मैं इदर लिख दो 113 अभी मैं रखो hypotenuse value आगया so क्या मैं 1 plus sin theta into 1 minus sin theta को calculate कर सकता हूँ कर सकता हो ना भी तो हापन क्या करेंगे first 1 plus sin theta into 1 minus sin theta by क्या है question 1 plus cos theta 1 minus cos theta so देखें friends इसमें अपने कुछ sign के और cos के values होना तो क्या आपन जस्ट 10 के वैलो निकाले तो क्या sign के और cos के वैलो नहीं निकाल सकते है निकाल सकते है ऐसा opposite by hypotenuse opposite side क्या है friends 8 hypotenuse side क्या है under root 113 और cos theta value के आए friends adjacent 7 by hypotenuse 7 by under root 113 ok so sin theta cos theta tan theta values आगे अभी अपनको just sin theta का value substitute करना है देखें friends इसको दो तरीके से कर सकते हैं यह देखें है कैसा है a plus b into a minus b है जब अपने को पता है a plus b into a minus b फर्म पर है तो अपने को पता है a square minus b square आजेंगा ok आप इसकी मदद से identity के मदद से भी कर सकते है so first आपन इसकी मदद से करेंगे so a plus b into a minus b so इदर a के आए friends 1 है where a is equal to 1 and b is equal to sin theta ok so a square बोलता 1 square minus b square means sin square theta ok और इदर भी देखे a plus b into a minus b है तो इदर क्या हो जाएंगा friends a equal to 1 b equal to cos theta हो जाएंगा नीचे वाले case में तो क्या मैं 1 square minus cos square theta लिखूंगा ok तो अब ये मुझे क्या लिख सकता हूं 1 square का 1 ही चाहेंगा और sin square theta by 1 minus cos square theta तो क्या मैं अभी sin का value मुझे पता है ना friends क्या है 8 by under root 13 so 1 minus 8 by under root 113 तो इसका square है ना friends तो ये 1 minus cos का क्या है friends 7 by under root 13 है so 1 minus मैं अभी square इसको भी देना है और इसको भी देना है so 8 square बोलतो मैं directly 64 लिख ना हूं और under root 13 बोलतो under root square root cancel होके just to 113 बसता है friends और इधर भी देखिया 1 का 1 और under 7 square means 49 under root square बोलतो square root cancel होके 113 बचिंगा okay so देखिया friends 113 minus 64 by 113 ये 113 आ गया फिर 113 minus 49 by 113 so ये 113 ये 113 cancel हो जाएंगा आपको 113 minus 64 करेंगे friends 113 minus 64 करेंगे तो आपको 49 आएंगा और 113 minus 49 करेंगे तो 64 so इसका answer ये हैज I hope आपको समझ में आँगा friend first वाले का answer 49 by 64 okay so ये आपन a plus b whole square into a minus sorry a plus b into a minus vk identity की मदस से अपन solve करेंगे इसको चाहे आप इसको directly आप sign की जगह में value substitute करेंगे फिर भी आपको ये answer आने वाला है kosten 2 अड़ रोट प्रेंट्स 8 by under root 13 है ना sign का वाल्व अंडर रूट 8 by 13 so 1 plus 8 by under root 113 so cost theta का क्या है 7 by under root 113 तो अभी देखिए मैं क्या इसको लिख सकता हूँ अंडरूट 113 फ्लस E8 1 इंटो अंडरूट 113 बोलता 113 फ्लस E8 बाई अंडरूट 113 बाई 7 बाई 113 अंडरूट अंडरूट कैंसल हो जाएंगा क्या बचिंगा लास्ट में फाइनल आंसर 113 प्लस E8 बाई 7 इस कोश्चन का इस बिट का यही आंसर है इस तरह आपन इस कोश्चन को स्वाल करना था फ़र सेवन्त कोश्चन में दो बिट्स था आपन दो बिट्स को भी स्वाल किये है आपको वीडियो कासा लगा है जरूर मुझे कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताएए अगर आपने इस चैनल पर नए है तो सब्सकाइब कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेर भी कर दीजिए और आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करिए थैंक यू